हेलो प्रेग्नेंट मॉम्स, आज के वीडियो में मैं बात करूंगी कि हमें pregnancy में गुड़ का सेवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और कैसे गुड़ का सेवन करना चाहिए या pregnancy में किन किन महिलाओं को गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए और गुड़ का सेवन करने से आपके baby पर क्या असर पड़ता है और ये गुड़ खाना आपके baby के लिए और आपके लिए कितना फ़ायदेमंद साबित होता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल helping Housewife में। कहिए कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे। सबसे पहले कमेंट में जाकर जय माता दी ज़रूर लिखिए, जिससे माता रानी की कृपा आपके ऊपर और आपके baby के ऊपर हमेशा बरसती रहे। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो ज़रा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते हैं। बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में। तो गुड़ के बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूँ इस वीडियो में। Pregnancy में गुड़ खाना आपके और आपके बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। पहले तो गुड़ के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं। गुड़ में आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, गर्माहट होती है जो हमें सर्दियों में बहुत फ़ायदा करती है। वैसे भी हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं हमेशा से कहते ही है रहते हैं कि सर्दियों में गुड़ खाना बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है और बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है गुड़ खाने से, इसलिए गुड़ सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। गुड़ में आयरन भरपूर मात्रा में होता है और अधिकतर प्रेग्नेंट लेडी में ब्लड की कमी होती है। हमेशा डॉक्टर्स के पास जाते ही डॉक्टर्स कहते हैं कि खून की कमी पाई जाती है टेस्ट कराने में, और हमेशा ही डॉक्टर pregnancy शुरू होते ही आयरन की टैबलेट ज़रूर दिया देते हैं। तो यही आयरन हमें गुड़ से बहुत भरपूर मात्रा में मिल जाता है, दवाई से भी अच्छा आयरन गुड़ में होता है। तो हमें pregnancy में गुड़ ज़रूर ही खाना चाहिए, लेकिन ध्यान रखना चाहिए कि हमें बहुत सारा गुड़ नहीं खाना चाहिए एक साथ। हमें सिर्फ एक छोटी सी डली गुड़ की खानी चाहिए डेली, जिससे हमारी आयरन की कमी पूरी होती है और हमारे बच्चे की भी ग्रोथ अच्छी होती है। और गुड़ में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम होता है, आयरन होता है, जिससे हमारे अंदर एनीमिया होने का ख़तरा नहीं होता है। और जो बच्चे जन्म लेते हैं उनमें भी बहुत सी खून की कमी पाई जाती है और उन्हें भी एनीमिया होने का ख़तरा होता है। तो गुड़ के सेवन से अगर हम pregnancy में गुड़ का सेवन करते हैं तो हमारे अंदर एनीमिया नहीं होता है, ना हमारे अंदर होता है, ना हमारे होने वाले बच्चे के अंदर ब्लड की कमी पाई जाती है। इसलिए आपको pregnancy में गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए। एक छोटी सी डली गुड़ की, ये नहीं कि बहुत सारा गुड़ खाना चाहिए, सिर्फ एक छोटी गुड़ की डली हमें ज़रूर pregnancy में सेवन करनी चाहिए। गुड़ में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम भी पाया जाता है, जो हमारी बॉडी व हमारे बच्चे की बॉडी की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, हड्डियों के विकास के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे हड्डियाँ मजबूत होती हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दूसरी चीज़ है, गुड़ खाने के और भी क्या फ़ायदे हैं। सेकंड चीज़ बताने जा रही हूँ मैं, इससे इम्यूनिटी बूस्ट होती है। जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं, सबकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है, कुछ ना कुछ वायरल चलते ही रहते हैं, कभी जुकाम कभी सर्दी, कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। तो अगर हम डेली गुड़ का सेवन करते हैं ठीक मात्रा में, नॉर्मल मात्रा में, तो हमें ये वायरल का ख़तरा नहीं रहता है और हमारी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाती है। गुड़ हमें ऐसी बीमारियों से लड़ने में भी मदद करता है। अगली चीज़ है, गुड़ खाने से हमारी पाचन क्रिया बहुत मजबूत हो जाती है, अंदर से हमारा पेट का सिस्टम जो होता है वो सही रहता है, ऑटोमेटिक ही सही रहता है, अलग से हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। डेली गुड़ को अपने आहार में शामिल करना चाहिए। अगली चीज़ है, जिन प्रेग्नेंट महिलाओं को नींद नहीं आती है, नींद ना आने की समस्या रहती है pregnancy में, बहुत सी लेडीज़ ऐसी हैं जिन्हें रात में नींद ही नहीं आती है, तो गुड़ के सेवन से आपको नींद भी ठीक ठाक आएगी, शरीर भी अच्छा बना रहेगा, इम्यूनिटी भी मजबूत रहेगी, पाचन शक्ति अच्छी रहेगी और आपकी बॉडी भी अच्छे से विकास करेगी, आपकी बॉडी में खून की कमी नहीं होगी और भरपूर मात्रा में आपको मैग्नीशियम, आयरन और भी पोषक तत्व मिलेंगे और गर्माहट भी बहुत अच्छे से मिलेगी सर्दियों में। और अब बात करते हैं कि आपको कौन सा गुड़ खाना चाहिए। गुड़ कई तरह के आते हैं मार्केट में, बहुत ही गंदा गुड़ भी आता है, लोग ऐसे ही खुले में गुड़ को बेचते हैं जिस पर मक्खियाँ भिनभिना रही होती हैं, धूल मिट्टी डस्ट खूब भरपूर मात्रा में घुस रही होती है, वो उघड़ा रख के ही ऐसे ही गुड़ को बेच रहे होते हैं। तो प्लीज़ मार्केट से ऐसा गुड़ बिल्कुल भी ना ख़रीदें, अपना देखभाल के हाइजीनिक चीज़ ख़रीदें, अपना ढका हुआ साफ़ सुथरा गुड़ लेना चाहिए। और हमें कभी भी येलो कलर का गुड़ नहीं लेना चाहिए क्योंकि उसमें बहुत ही केमिकल डला हुआ होता है, जिसकी वजह से वो गुड़ येलो कलर का हो जाता है। बहुत ही अगर आपके पास बड़े बुज़ुर्ग रहते हैं आपके घर के आसपास या कोई आपके जानने वाले हैं, रिश्तेदार हैं, तो उन्हीं से पूछना चाहिए कि हमें कैसा गुड़ अच्छा होता है, हमें वही गुड़ का सेवन करना चाहिए। और गाँव का गुड़ तो बहुत ही अच्छा होता है, हमें डार्क कलर का, ब्लैक कलर का गुड़ लेना चाहिए, वो बहुत ही हमारी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही पोषक तत्व होते हैं।
और हमें हमारे शरीर को बहुत अच्छी ऊर्जा देता है। इसलिए हमें गुड़ खरीदते समय भी बहुत चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अब मैं बात करूंगी कि किन प्रेग्नेंट महिलाओं को गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए या बहुत ही ध्यानपूर्वक करना चाहिए। जिन प्रेग्नेंट महिलाओं को pregnancy में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं या जिनको ब्लीडिंग होने का ख़तरा बना रहता है या ब्लीडिंग होती रहती है कुछ कुछ टाइम बाद, तो उन महिलाओं को गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि गुड़ की तासीर काफ़ी गर्म होती है। तो ऐसे में आपको जब पहले से ही ब्लीडिंग होती है तो गुड़ ऐसे में आपको और ज़्यादा नुकसान कर सकता है। या फिर अगर आपके और भी कई कॉम्प्लिकेशंस हैं pregnancy में तो आपको गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए। आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। मेरी ऐसी ही pregnancy से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड व हाउसवाइफ से की किसी भी समस्या से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.